Hey guys, welcome back in YouTube channel Nikku Choudhary vlogs में हम बात करने जा रहे हैं reaction video कामनी और जो उनकी देवरानी है उनके बीच में जो कंट्रोवर्सी चल रही है। हालांकि दोनों तरफ से जो मारे जा रहे हैं अभी कमेंट्स ही मारे जा रहे हैं, कभी कभी कमेंट्स मारे जाते हैं छोटे मोटे इधर उधर से, लेकिन ज़्यादा बड़ी कंट्रोवर्सी ये लोग करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। लेकिन फिर भी इनकी एक बात मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है, वो ये कि अगर ये इस मैटर को ख़त्म करना चाहते हैं, कंट्रोवर्सी को ख़त्म करना चाहते हैं और सब कुछ सही करना चाहते हैं, तो ये लोग अपने कमेंट सेक्शन में नेगेटिव कमेंट्स क्यों रख रहे हैं एक दूसरे के लिए, बल्कि जिसमें एक दूसरे के लिए गंदी लैंग्वेज, किसी को छिपकली बोला जा रहा है, किसी को कमीनी बोला जा रहा है, इस तरीके की लैंग्वेज अगर कमेंट बॉक्स में कोई यूज़ कर रहा है उनको क्यों रखा जा रहा है, ये चीज़ मुझे समझ में नहीं आ रही है। जब आप कमेंट को हाइड करते हो या फिर होल्ड पे रखते हो या फिर अपने लिए अगेंस्ट कमेंट है उनको डिलीट कर रहे हो, तो अगर आपको सामने वाले के खिलाफ ऐसे कमेंट दिख रहा है जिनकी भाषा जो है वो अच्छी नहीं है तो वो भी आपको डिलीट करना बनता है, लेकिन आप वो डिलीट नहीं कर रहे हो, इसका मतलब ये है कि आप कंट्रोवर्सी ख़त्म ही नहीं करना चाहते हो। हालांकि देखिए मेरा ये हमेशा रहता है कि मैं कभी किसी एक का फेवर नहीं करती, भले ही मुझे कोई पसंद हो या ना हो, लेकिन reaction जब मैं देती हूँ तो दोनों तरफ से ही देती हूँ। तो यहाँ पर मैं इसलिए ही शुरू से ये कहती हूँ कि मेरे हिसाब से दोनों सही अपनी जगह और दोनों गलत थे। जो वो उस टाइम में वीडियोस बनी वहाँ पर जो है सास मुझे गलत लगी थी, क्योंकि उनको रोकना चाहिए था वीडियो बनाने के लिए, बल्कि उनको उन्होंने खुद कहा कि मैं काफ़ी टाइम से बोल रही हूँ कि मुझे वीडियो बनानी है, वीडियो बनानी है, मतलब कि वो खुद चाहती थी कि उनके घर की बात बाहर आए। अब इसमें कुछ हेट नहीं है उनके लिए, बट वहाँ पर उनको रोकना चाहिए था। अब लोग कामिनी को ये कमेंट कर रहे हैं कि आपने एक बूढ़ी औरत को गालियाँ पड़वाई है, ये करवाई है, वो करवाई है, लेकिन कहीं ना कहीं गलती उन्होंने भी की थी और कामिनी ने यहाँ किसी को नहीं बोला कि आप गाली दो। कामिनी शुरू से लेकर अब तक अपनी सास की तारीफ ही करती आ रही है। इसके अलावा आज कामिनी का भी एक व्लॉग आया जिसमें वो शुरू में काफ़ी ज़्यादा खुश थी और अचानक से उन्हें अपने ससुराल वापस जाना पड़ा और वो वहाँ पर जाते हुए पहले जब गाड़ी में बैठी तो खुश थी, लेकिन बाद में रो रही थी। अब लोगों ने इस पर भी उनको नेगेटिव कमेंट करने शुरू कर दिए। लोगों का कहना यह है कि आपको पता चल गया था कि आपकी नानी सास जो है वो उनकी मृत्यु हो गई है, लेकिन आप गाड़ी में बैठे हुए तो हंस रही थी और बाद में आप रो के दिखा रही है, आप नौटंकी कर रही है। कुछ लोगों का ये कहना था कि जब आपको पता था कि अब वो बीमार है आप मिलने क्यों नहीं गई। बहुत सारे सवाल वहाँ पे उठ रहे हैं। हालांकि कामिनी की तरफ से अभी कोई रिप्लाई नहीं आया, क्योंकि शायद वो वहाँ पर जाकर जो रस्में होती हैं उनमें बिजी होगी तो इसलिए रिप्लाई नहीं आया है। लेकिन यहाँ पर लोगों ने उनके ऊपर भी अब सवाल उठाने शुरू कर दिए। जहाँ पर पहले कामिनी को एक तरफा सपोर्ट मिल रहा था, वहाँ पर अब दोनों ही तरफ से सवाल उठते हैं। हालांकि जो भी ये कंट्रोवर्सी हुई है उसमें ज़्यादा सपोर्ट कामिनी को मिला है, लेकिन हम फिर भी किसी एक पक्ष को सही नहीं कह सकते, क्योंकि कहा यह जाता है कि भाई गलती जो होती है जब दोनों तरफ से होती है बात जब ही बढ़ती है। अब किसी जो कमेंट करने वाले सब्सक्राइबर हैं उन्होंने इन पर ये भी कमेंट उठा दिया है, कामिनी पर ये भी सवाल उठा दिए हैं कि भाई आप अपने साथ भाई के साथ में आगे कैसे बैठ गए गाड़ी में।
अब देखिए कमेंट पहले आप पढ़िएगा, और ये कमेंट एक नहीं है, ऐसे कई कमेंट लिखे हुए हैं जिसका रिप्लाई मैं आगे देने वाली हूँ कुछ लोगों को। सहज शिष्टाचार है कि जो बड़ा और सम्मानित होता है वो कार में आगे बैठता है, तो जो भी कलेश आंटी आगे बैठने को लेकर ज्ञान दे रही है, अगर वो सभी अपनी ननंद को पीछे बैठा कर पति के साथ आगे विराजमान है तो खुद सुधर जाए, यह मूर्खता का प्रदर्शन ना करे। तो ये कमेंट कामिनी के पक्ष में आया है क्योंकि लोग बहुत सारे इनको कमेंट कर रहे थे कि आप आगे क्यों बैठी, आपको अपनी भाभी को बिठाना चाहिए था। जिन्होंने भी ये कमेंट किया है काफ़ी अच्छा कमेंट किया है। और देखिए यही होता है कि कई बार ऐसा होता है कि उम्र में इंसान छोटा होता है पर रिश्ते में बड़ा होता है। तो हमारे यहाँ पे भी ये होता है, मैं भी जब जाती हूँ अपनी ननद के साथ में तो वो लोग आके बैठती है, मैं पीछे बैठती हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कोई गलती कर रही है या नहीं। यहाँ पर एक जो लेडी है उन्होंने लिखा है, मूर्ख है इसका भाई, ये अपने भाई का घर भी बर्बाद करके मानेगी अगर ज़्यादा दिन पड़ी रही मायके में। मतलब कि हद है, इतनी नफरत कि आपको कुछ भी लिखना है, बस आपको हेट कमेंट करना है तो कुछ भी आप लिख दोगे। इन चीज़ों का इशू बना दे कि भाई आगे क्यों बैठ गई, पीछे क्यों नहीं बैठी, आगे बैठ गई तो घर बर्बाद कर देगी। क्या कहना चाहती है कि दूसरे में दूसरे के को इतनी तमीज़ नहीं है कि उसके घर में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, और बहन ही अपने भाई का घर बर्बाद करेगी। वाह जी वाह। ये जो कमेंट है, इस तरीके के कमेंट आई थिंक नहीं रखने चाहिए कामिनी को भी अपने कमेंट सेक्शन में। यहाँ पर इन्होंने लिखा है, सच में दीदी आपकी जहरीली देवरानी ने जो हरकत की है ना, कोई दूसरी लड़की होती तो थूकने ना जाती उसके मुंह पर। आप तब भी फेस्टिवल्स और बर्थडे पर गले लगा लेती थी। इतना नीच इंसान आज तक नहीं देखा हम लोगों ने। पत्नी को कम पढ़ी लिखी है ही, पति ने भी जलीपन प्रूफ कर जाल जाहिलपना प्रूफ कर दिया है। रीज़न उठा के स्टेज पे ना जाने दिए गए, क्यों जाने दें। सगे भाई की शादी थी तुम्हारे दूर के बहन की, अपने भाई के शादी में कोई गुस्सा अब कंटेंट डाले तब पता लगेगा इसे। Really you have a big heart. Sumit की बात पे ध्यान ना दें आप, आदमी के रूप में औरत है वो दो घंटे की वीडियो में एक भी बात क्लियर नहीं कर पाया। तो ये ये कमेंट लिखवा है। चलिए बात मानना कि आपकी बात जो है वो सही है, लेकिन आपकी जो लैंग्वेज है वो वो मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगी। मतलब आप किसी इंसान के लिए जाहिल है, ये है, वो है, इस तरीके के वर्ड ना यूज़ करके अगर नॉर्मल भी अगर आप अपनी बातों को रखना चाहें तो वो भी बहुत अच्छे तरीके से रख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो पुरानी बातें बीत गई हैं उनको भी बार बार उठा के लाया जा रहा है, यानी कि कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी को रोकने की कोशिश हो ही नहीं रही है। आपको क्या कहना है इस बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइएगा। क्या आपको भी लगता है कि कमेंट बॉक्स में एक दूसरे के लिए हेट कमेंट और गंदी लैंग्वेज वाले कमेंट रखना ये दोनों की ही समझदारी पर सवाल उठा रहा है? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।